नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं aventurine की जो माला है या aventurine का लॉकेट है, ये किसे पहनना चाहिए और किसे नहीं पहनना चाहिए और इसकी धारण विधि क्या है, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, ये हम आपको पिछले वीडियो में बता चुके हैं। तो ये किसे पहनना चाहिए तो हम बताने जा रहे हैं। देखिए, इसे पन्ना के जो रत्न है, पन्ना रत्न के उपरत्न के रूप में पहना जाता है। बेनिफिट इसके काफी होते हैं। SHIVAAGO डॉट कॉम से ये आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा, सर्टिफाइड, जेन्युइन, ऑथेंटिक और साथ में अभिमंत्रित भी। कि किसी भी चीज़ का प्राण प्रतिष्ठित होना, अभिमंत्रित होना ज़रूरी होता है। आप खुद भी कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आप SHIVAAGO डॉट कॉम से ही आपको अभिमंत्रित करके मिलेगा। विधि हम बता ही देते हैं, अभी भी बताएंगे ही आपको। देखिए, ये पन्ना रत्न के उपरत्न के रूप में धारण किया जाता है। बिजनेस वगैरह के लिए, ब्लड के सर्कुलेशन के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए पहना जाता है। बाकी तो औरतें इसे खास करके पहन सकती हैं। जिन व्यक्तियों की कुंडली में बुध शुभ भावों के स्वामी होकर निर्बल अवस्था में स्थित हैं, वह इस उपरत्न को धारण कर सकते हैं। लॉकेट पहन सकते हैं। लॉकेट जब आप पहनोगे ना तो थोड़ा सा बड़ा पहनना पड़ता है, पंद्रह बीस कैरेट का या दस कैरेट प्लस पहनेंगे तो फायदा रहेगा। अब किसे नहीं धारण करना चाहिए वो भी जरूरी है। इस उपरत्न को सूर्य, बृहस्पति, मंगल, राहु, केतु के रत्नों और उपरत्नों के साथ नहीं धारण करना चाहिए। तो शुभ रत्न और, अ, उपरत्न है उसका हमेशा ख्याल रखिए। ये जब आप एस्ट्रोलॉजर से आप बात करोगे तो आपको बता ही देंगे, क्योंकि इसके जो गुण है वो क्या अद्भुत और चिकित्सकीय हैं। स्वास्थ्य में भी बड़ा बेनिफिट करता है। अब कैसे पहनना है, धारण विधि मैं आपको बता देता हूं। बहुत आसान है। कोई भी रत्न धारण करने से पूर्व पहली बात तो यह है कि उसे प्राण प्रतिष्ठित करना है। Aventurine को तभी धारण करें जब उसे ऊर्जित अर्थात एनर्जाइज किया गया हो। तो इसके लिए आपको क्या करना है ये हम आपको बता देते हैं। बड़ा ही सिंपल विधि होता है। तो इसमें, अ, आपको पंडितों को बुलाने की आवश्यकता नहीं, आप खुद शक्तिशाली हो, भगवान आपके अंदर ही हैं, आप खुद भी कर सकते हैं। ऐसा भी नहीं कि आप SHIVAAGO डॉट कॉम से प्राप्त करेंगे तभी यह अभिमंत्रित होगा, खुद कर लीजिए, सब अच्छा होगा। यदि आप अपने उपचार ऊर्जा और आंतरिक लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो ग्रीन एवेंच्यूरिन को आप पहनने से पहले इसे धातु की कटोरी के नीचे रखें और उसमें गंगा जल, गाय का दूध, शहद और घी भी डाल सकते हैं। आप पूरी रात पड़े रहने दीजिए स्टोन को। अगले दिन सुबह आप प्लेट में रख दीजिए, शुद्ध कर लीजिए शुद्ध जल से, अगरबत्ती दिखाइए, कपूर की आरती दिखाइए। और ये सब करने से पहले हाथ में ना आ, आप थोड़ा सा पानी ले लीजिएगा, एक रुपये का सिक्का ले लीजिएगा और आप संकल्प लीजिए भगवान गणेश के सामने कि मैं जिस मकसद से ये aventurine पहन रहा हूँ या पहन रही हूँ वो मेरा मकसद पूरा होना चाहिए। उसके बाद वो जो जल है वो आप ज़मीन पे छोड़ दीजिए और जो एक रुपये का सिक्का है या ब्राह्मण को दे दीजिए या मंदिर में आप दे दीजिए। और उसके बाद आप पन्ना का जो मंत्र होता है, आप ओम बुन बुद्धाय नमः मंत्र का भी जाप कर सकते हैं, पर पहले गणपति जी का मंत्र जाप कर लीजिएगा 108 दफ़ा, उसके बाद फिर ओम बुन बुद्धाय नमः मंत्र का आप जाप कर लीजिए। फिर बाकी तो भगवान आपके साथ में है ही है, आप अपने दिल से कीजिए। आपके पास माला नहीं है तो आप उंगलियों पे कर लीजिए। आस्था में बहुत बड़ी ताकत होती है, आप आस्था के साथ पहनिए, बिल्कुल लाभदायक होगा। पर कोई भी रत्न या उपरत्न पहनने से पहले आप ज्योतिष से सलाह ज़रूर ले लीजिएगा। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।